असलाम अलेकुम् जो भी लोग coins में थोड़ी बहुत बी दिल्चस्पी रखते हैं वो इस coin को लाजमी जानते हैं इसकी कीमत चाहे कुछ भी हो मगर यह एक नायाब coin तो है और इसके नायाब होने की वज़ा यह है कि जो लोग coins में दिल्चस्पी नहीं रखते हैं वह भी इसको लेके बहुत परजोश रहते हैं इस coins के rate क्या है इनके बारे में यह कहना कि यह 10 लाग से लेकर 1 करोर तक होते हैं यह क्यों कहा जाता है और यह ठीक है या नहीं अगर आप इन coins के internet पे rate चैट करेंगे तो लोगों ने अपनी मर्जी से इसके rates लगा रखें अभी मैं आपको एक OLX की वीडियो दिखाती हूँ और यह देखें आप जैसे ही हम OLX पर coins सर्च करते हैं तो देखें कि यह coin जो है यह देखें यहाँ पर यह coin जो हो रहा है और इसके rates भी आप देख लीजिए कि इसके rates क्या आ रहा है इनके rates इसलिए इतनी ज़्यादा आते हैं कि लोगों ने इसको assume कर रखा है कि यह बहुत ही high qualified coin होता है और अगर हम किसी कोई समझाने कोशिश करते हैं कि इसके मालिर इतनी ज़्यादा नहीं है और यह आम common coin है बलकर यह coin भी नहीं एक token actually तो वहीं कहते हैं उनके पास यह जवाब होता है हमारे बात की जवाब में कि हमारे पास जो है original coin है और यह एक copy coin है क्योंकि इसकी value जो है वो कम है यह इसके price जो है वो कम है और जिसके पास original है उसकी मालिक जो है वो लाखों में यह वो रुजहान है जो रातो रात इनसान को दौलत मन बनाने का खाव दिखाता है और बहुत साइर लोग इस जूट में आते भी हैं और बहुत महेंगा इस coin को purchase भी कर लेते हैं जबके यह original है और बस यह original है और मजीद कोई इसका original नहीं जो लाखों करोड़ों में जनाब वाला sale होता हो सचाए यह भी एक token है और जिस तरह इसके बकाया common tokens होते हैं और जो उनकी value होती है उसकी ऐसी तरह इसकी भी है इसे जादे इसमें कोई खास बात नहीं है यह silver में ही बनाए गए थे और जनाब यह ब्रॉंज ही मौजूद है लेकिन original गही है बस आज के लिए इतने ही इंशाला नेक्स वीडियो में नेक्स टॉपिक के साथ हाजिर होंगे अभी के लिए लिए आपस्ट